असलामवलीकमालेफ यूग व्यूटी हूं चैसे आप सब लोग अमीद करती हूं कि आप सब लग ठीक होंगे और आज किस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप जो है ना परफेक्ट आई का कॉर्णर किस तरह से बना सकते हो और आई-लाइनर किस तरह से परफेक्ट लगा सकते हो जिसके लिए में स्कॉर्ट स्टेप करेंगे तो यहां पर सबसे पहले मैं इसके लिए मैंने मुसरत मिस्पा का आईबर पैलेट लिया है इसका कट करके आई के कॉर्णर पर रखोगे अपनी च्वाइस के अकोर्डिंग जितना उंचा या जितना तीखा जहाँ कॉर्णर बनाना चाहते हो उसके बाद एक कोर्स ट्रिप लोगे बट उसको आपने ज्यादा चोड़ा नहीं रखना और उसको आपने इस तरह से आई में यहां पर इस के साथ ब्लेंडिंग करेंगे और हमने इस टेप से बाहर नहीं लेका आना इस के लगे इस एरिया में गोर्डन पिंक सिल्वर जो भी कलर आपको चाहिए आप यहां पे अपलाई कर सकते हो डिपेंड करता है आपके च्वाइस पे जब पूरे आइलेट पर अच्छे से कॉपर कलर यह जो भी कलर अपलाई हो जाएगा दन मैं जो है ना एक डल गोर्डन कलर लोंगी आप इसकी बड़ी शेप कर देख देख रहा है तो कांड़ी यह पार्ट जो सिर्फ फिमेल के लिए है तो बहुत सारे लटके आप परेशान है अपनी बोडी शेप की वज़ा से क्योंकि बड़ी शेप अगर अच्छी नहीं होती तो कप्ड़े पहने पेने वे अच्छी नहीं लगते बहुत सारे लेटकें परेशान रहते हैं पूछती है और यह ऐसा कॉमन इशु है जो कि हम हर किसी के साथ डिसकस भी नहीं कर सकते तो यहां मेरे पास बैस्ट ओल के नाम से बहुत ही जबर्दस और यह परसुनली मैं यह यूज कर वा चुकी हो तीन से चार्ड लोगों को व बहुत अच्छा है आप थोड़ा समसाज करोगे तो यह स्किन के साथ एज़स्ट हो जाता है आपको बहुत जादा लाइक जता नहीं करने पड़ते है और चिप चिप वाला कोई सी नहीं है तो आप इसको दिन में एक से दो बार यूज कर सकते हो तो बहुत अच्छ रिसल् यहां पर हम जो है ना उपर वाली जो स्कॉर्स टेप है वह हम रिमूफ करेंगे निचे वाली टेप आपने अभी रिमूफ नहीं करनी सबसे पहले हम इसको उपर से थोड़ा क्लीन करेंगे थोड़ा ब्लैंड करेंगे अच्छा यहां पर आपको नजर आ रहा होगा कि एक थी तो उमने से ही नहीं चोड़ना हमने चोड़न चाहिए उसको बहुत इसको ब्लेंड खर भ्लेंड करना है उसको मैं अपने अपनी ब्लाबन अ में एरिया पर अपलय करेंगे नियुक्त लीडियों हम और अर्वर्ड या तो आपने बैडल्स को या फिर पफी या हुडी डाइस बगार वालों को अप्लाइ करना है तब केक लाइनर नहीं लगाओगे क्योंकि केक लाइनर पैल जाएगा एसी आइस पर और दूलन को तो बिलकुल नहीं लगाना क्योंकि वह रोगी तो लाइनर खराब होगा आई मेक पैल जाएगा तो आपने उनको लिक्विट लाइनर यूज कर लें और फिर जब हम लाइनर अप्लाइ कर लेंगे देन हम जो है वो टेप रिमोव करेंगे जो हमने नीचे वाले साइट पर एपलाई की थी और यू कन सी के बहुत ही मुझे की शेप बन चुकी है हमारे लाइ कर लेह दो टेप के साथ ही आपकी बेस बाइस कर जाएगी तो आपने ऑप करना है पूरा उसके लिए पहले प्रिमोव कर देंगे और अंडर आइ मेक अप जया है वह हम करेंगे ठीक है और अन्डरा आइक के लिए मैं सेम सीरीज ला तो प्लैंग ब्लां करें थाल एक्ला आ लेशेस को बहुत अच्छे से वॉल्यूम देने के लिए इसके बाद आप चाहो तो लेशेस भी लगा सकते हो नहीं तो ऐसे भी आप अपनी रियल लेशेस को भी वॉल्यूम दे सकते हैं इसके साथ ही फाइनल उक्जिया वाप लोगों के सामने हैं और जो मैंने पूरी कुश लेकिन इतनी मुश्किल होती है जितना हम उसको समझ लेते हैं तो इस वाज़ेसे मैं जो है ना इसको असांतर करके आप लोगों के साथ शेयर करती हूं इनर विंग आप इसी तरह से चोटे-चोटे स्टॉक में बना सकते हो काम कोई भी कोई भी कोई भी इंपॉसिबल नही है ठीक है ना सो उमीद है कि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहा होगा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे वीडियो का लाइक करें और मुझे इंस्ट्राग्राम पर लाजमी फॉलो कर लें इसके साथ ही मुझे जासे दें दौब याज रखें मिलते हैं को ने वीडियो में तब तक के लिए अलाहाफीज